So hey guys, welcome back you all to this channel Trader Tank community में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं which market is good for you, which market is best for you as a intraday trader, किस मार्केट में आपको ट्रेड करना चाहिए for your better opportunity, for better profits, ज़्यादा आप पैसा कहाँ बना सकते हो उसके ऊपर बात करने वाले हैं। So there is three types of market जिसे अभी हम एक्सप्लोर कर चुके हैं। First Indian market, second crypto market and third forex market. आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, forex market is illegal in India, but लोग ट्रेड करते हैं, मैं भी करता हूँ। मैं ट्रेड कैसे करता हूँ? Without violating any rules of FEMA. FEMA का जो रूल्स है उसको मैं बिना वॉयलेट किए मैं ट्रेड करता हूँ, ठीक है, जिसको हम P to P transaction basis पे कहते हैं, ठीक है, कि मतलब अगर आप कोई पैसा फॉरेन कंट्री में भेज रहे हो तो ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड होना चाहिए, एंड फिर आप बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे एक लीगैलिटीज़ आ जाती है जो आप नहीं कर सकते। तो हम वहाँ पे कुछ एक पी टू पी का एक ऑप्शंस निकाला गया है जो आप यूज़ करके Forex में ट्रेड कर सकते हो। तो मैं वहाँ पे गोल्ड ट्रेड कर रहा हूँ, ठीक है। So there is three market, Indian market, crypto market, forex market. आपके लिए कौन सा बेस्ट मार्केट हो सकता है और मेरे लिए कौन सा बेस्ट है, मैं कौन सा ज़्यादा ट्रेड करता हूँ, मेरे लिए कौन सबसे सूटेबल है, मैं उसके ऊपर भी बात करूँगा। So first of all Indian market की हम बात कर ले तो Indian Market में सबसे बड़ा दो तीन पॉइंट्स जो ड्रॉबैक्स हैं और जो अच्छाई हैं, मैं उसके ऊपर बात कर लेता हूँ। अच्छाई है तो कुछ है नहीं भाई, आप भी जान रहे हो, ठीक है। तो कुछ एक ड्रॉबैक्स के ऊपर बात कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आप डिसाइड करना कि which market is good for you, is it crypto market, is it Indian market और is it forex market. Indian market का मैं एक ड्रॉबैक शेयर करना चाहूँगा आपके साथ। अभी रिसेंट में एक डेटा भी निकल के आया कि 93% option traders are in loss. तिरानवे परसेंट ऑप्शन ट्रेडिंग जो Indian Market में कर रहे हैं वो लॉसेस में है। सेबी का ये डेटा कल या परसों पब्लिश हुआ है, ठीक है। उसके हिसाब से मैं कहता हूँ ठीक है, आप ये डेटा निकाल के दे रहे हो, बट रीज़न क्या है, लॉस क्यों हो रहा है ऑप्शन ट्रेडिंग में? फर्स्ट, लिमिटेड टाइम के लिए मार्केट ओपन है। सबसे बड़ा बिगेस्ट रीज़न जो मुझे लगता है, फर्स्ट रीज़न जो Indian Market से मुझे कहीं ना कहीं दूर लेके जा रहा है चीज़ों को लेकर के, ठीक है, वो है लिमिटेड टाइम। मार्केट में, Indian Market में आप सवा नौ से लेकर के साढ़े तीन बजे तक ट्रेड कर सकते हो। If you want to analyse the market at one hour time frame, hourly time frame पे अगर आप मार्केट को एनालाइज करने की कोशिश करोगे तो आपके पास मात्र छः कैंडल होंगे दिन के। उस छः कैंडल के बेसिस पे आप कैसे डिसाइड कर सकते हो कि मार्केट ऊपर जाने वाला, नीचे जाने वाला है, where is support, where is resistance, you can't predict that, so it's too difficult. अब आप हम क्या करते हैं कि उस चीज़ को टैकल करने के लिए ना हम अपने जो टाइम फ्रेम है उसको लोअर कर लेते हैं, वन मिनट और फाइव मिनट पे आ जाते हैं। जैसे ही आप वन मिनट फाइव मिनट पे आते हो, वहाँ पे आता है ऑपरेटर्स, वहाँ पे आते हैं बिग प्लेयर्स जो आपके साइकोलॉजी के साथ प्ले करते हैं। आपके एसएल को हंट किया जाता है बहुत गंदे तरीके से। आप जिधर पोजीशन बनाते हो मार्केट आपके एसएल को उड़ाते हुए निकल जाता है। सो इन Indian Market और ख़ास करके Indian Market में ऑप्शन ट्रेडिंग में मैनिपुलेशन बहुत आसान हो चुका है। बैंक निफ्टी का तो ऑप्शन पता नहीं किस तरीके से किस वे में मैनिपुलेट हो रहा है, और हमारा सेबी सो रहा है, ठीक है, लिटरली सो रहा है एंड पता नहीं क्या ही कर रहा है। इतने बड़े बड़े मैनिपुलेशंस हो रहे हैं ऑप्शंस में कि मतलब मुझे तो लगता है कि आज नहीं तो कल पता चलेगा, ठीक है, बहुत गंदे लेवल की मैनिपुलेशन हो रही है। सो जैसे ही आप स्मॉलर टाइम फ्रेम पे जाते हो तो वहाँ पे आपको मैनिपुलेशन देखने को मिलता है। मैनिपुलेशंस पे आप कभी भी पैसा नहीं बना सकते बिकॉज वहाँ पे वन वे ऑपरेटेड मार्केट होता है कि मतलब एक कुछ एक स्मार्ट मनी है, कुछ एक बड़ा पैसा है जो मार्केट को ऑपरेट कर रहा है और उसके हिसाब से ही मार्केट कंटिन्यूसली चल रहा है, मतलब आपके हाथ कुछ आ ही नहीं रहा है। सिंपल सी चीज़ है। तो पहली बात, Indian Market में ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा बनाना मुश्किल इसलिए है कि लिमिटेड टाइम है, उसकी वजह से लोग स्मॉल टाइम फ्रेम पे ट्रेड करते हैं और स्मॉलर टाइम फ्रेम पे मैनिपुलेशन बहुत आसान है और बिगर टाइम फ्रेम पे एनालिसिस करने के लिए हमारे पास कैंडल्स ही नहीं होते तो हम फिर नहीं कर सकते। थर्ड थिंग्स जो मुझे Indian Market में ऑप्शन ट्रेडिंग में बेकार लगता है वो ये है कि we we don't have any leverage. हमें लेवरेज नहीं मिलता है और उसकी वजह से क्या होता है, हम कैपिटल का फुल कैपिटल का इस्तेमाल करके भी उसके जो मैक्सिमम पोटेंशियल हो सकते हैं उस कैपिटल पे जो मैक्सिमम रिटर्न्स हम जनरेट कर सकते हैं वो नहीं कर पाते ड्यू टू लेवरेज। हमारे पास कॉन्फिडेंस होता है ट्रेड में कि हाँ ये ट्रेड हमारे फेवर में जाने वाला है, एंड दैट्स कॉन्फिडेंस की वजह से भी आप चाहो तो ट्रेड बड़े कर सकते हो, बट आपके पास लेवरेज का ऑप्शन नहीं होता तो आप वो छोटे क्वांटिटी में ही ट्रेड करते हो और जो लिमिटेड प्रॉफिट्स आपको होना तो वही होता है। ये एक तो बेसिक्स पॉइंट हो गया। सबसे बिगेस्ट पॉइंट जो हर एक ट्रेडर फेस करता है Indian Market में वो है ऑप्शन में थीटा डीके। आप इस चीज़ से रिलेट कर रहे होगे। थीटा डीके में प्रॉब्लम क्या आता है, जैसे ही आप ऑप्शंस को परचेस करते हो, लेट्स सी, मैं देखो ये गोल्ड का चार्ट है, इट्स अ गोल्ड चार्ट है ना। गोल्ड के चार्ट में अगर मान लो मैंने इस जगह पे कॉल का पोजीशन बना लिया, लेट्स सी मैंने इस जगह पे कॉल का पोजीशन बना लिया, अपसाइड के लिए व्यू बना लिया, हमने इधर कहीं स्टॉप लॉस रख लिया, या फिर हम यहाँ पे कहीं मान गए चलो अपने बॉटम पे अपसाइड के लिए ट्रेड प्लान किया, आपने यहाँ पे स्टॉप लॉस रखा, उसके बाद मार्केट इतना देर से रोए जा रहा है, मतलब इतना देर से किधर भी नहीं जा रहा है। अगर Indian Market में आप इतना देर कंटिन्यूसली बैठ जाओ तो आप ना ट्रेड आपका आपके फेवर में है, आपको लॉस इधर कहीं का हो रहा होगा, मतलब मार्केट आपको लॉस ऐसे दिखा रहा होगा जैसे मार्केट आपके अगेंस्ट में इतना पॉइंट नीचे चला आया। So that's the biggest problem in option trading of Indian market में। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि थीटा डीके का कॉन्सेप्ट्स एक ऑप्शन ट्रेडर के अगेंस्ट में काम करता है। अब हम चाहते तो ऑप्शन सेलिंग कर सकते थे, बट ऑप्शन सेलिंग में मार्जिन बहुत ज़्यादा चाहिए, लेवरेज है नहीं कुछ भी, तो ऑप्शन सेलिंग कर नहीं सकते। बाय डिफॉल्ट हमें ऑप्शन बाइंग करना होगा और बाय डिफॉल्ट ऑप्शन बाइंग में हमें क्या चाहिए, मोमेंटम चाहिए। मोमेंटम को कैच करने के लिए मैं कई बार फेक आउट्स के ट्रैप मतलब फंस जाते हैं, फेक आउट्स में चले जाते हैं। कई बार हमें फेक एंट्री बनानी पड़ती है, कई बार हमें फेक ट्रेड में से एंट्री एग्जिट करना होता है, मल्टीपल ट्रेड्स लेने होते हैं, बिकॉज मोमेंटम कैच करने के लिए आपको मल्टीपल ट्रेड्स प्लान करने पड़ेंगे। That's why Indian market is completely मतलब अवॉइड कर रहा हूँ। हाँ, if you are a really good scalper, अगर आप अच्छी स्कैल्पिंग कर लेते हो with very good risk reward ratio, वहाँ पे भी मैनेजमेंट जरूरी है रिस्क रिवॉर्ड रेशियो का, देन डेफिनेटली आप कर सकते हो।
तो ये सब जो पॉइंट्स को मैं एनालाइज करते हैं, लेवरेज नहीं है, टाइम का इशू है, उसके बाद थीटा डीके का प्रॉब्लम है, हैवी मैनिपुलेशन है मार्केट में, प्राइस एक्शन बहुत कम काम करते हैं। तो इन सब चीज़ों को अगर आप नोटिस आउट करोगे तो आपको कहने का मतलब मेरा यही निकल के आता है कि मतलब Indian Market तो नहीं है एक बिगनर ट्रेडर के लिए। हाँ, अलग बात है कि आपके पास बड़े फंड है, जैसा देखो यहाँ पे ये ट्रेड प्लान कर सकते हैं हम, जस्ट सी, आ, बस अब इसको फटने पर दे रही है, देखो आराम से ये इसके ऊपर निकल जाए, उसके बाद देखियो कितना मस्त ट्रेड चलेगा ये, है ना। चलो टारगेट हम यहाँ तक का सेट करेंगे, कोई इशू नहीं है, बहुत बढ़िया। 600 पिप्स के आसपास का टारगेट रहेगा, लिटिल बिट डाउन हम रख सकते हैं, बहुत बढ़िया प्यारा सा ट्रेड है ये, ट्रायंगल पैटर्न का ट्रेड है, मैं उतना ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। हाँ, सो मेरा ये कहना था कि अगर मान के चलो मार्केट ने आपको अपॉर्चुनिटी दे दिया है कि Indian Market भी ट्रेड कर सकते हो, Crypto मार्केट भी ट्रेड कर सकते हो, Forex मार्केट भी ट्रेड कर सकते हो with the help of P to P transaction basis, तो वहाँ पे आप क्या प्रेफर करोगे? First of all Indian market के इतने सारे ड्रॉबैक्स आपको मैंने गिनवा दिए। अब चलो मैं Crypto मार्केट में आता हूँ। Crypto मार्केट के क्या ड्रॉबैक्स है, क्या बेनिफिट्स है। First, crypto market twenty four into seven every day open है, कोई एक सिंगल डे क्लोज नहीं है, twenty four into seven, no holidays, nothing. Crypto market में भी दो तीन बिटकॉइन, दो तीन कॉइन्स जो है वो बहुत बेस्ट है, वहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो। हर एक कॉइन्स में ट्रेड नहीं किया जा सकता बिकॉज वहाँ पे भी मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा है। Crypto मार्केट में जब बिटकॉइन, इथेरियम, सोलाना, मैटिक, माना, इन सब ट्रेड्स को अगर आप देखोगे, कॉइन्स को देखोगे तो बेटर अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगा। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ओपन रहेगा तो आप बड़े टाइम फ्रेम पे जाके चीज़ों को एनालाइज कर सकते हो और प्राइस एक्शन बहुत अच्छा काम करता है। बट या there is some sort of manipulation in crypto market. Crypto market में भी थोड़ा बहुत मैनिपुलेशन है जो Indian Market के कंपैरिजन में बहुत कम है, बहुत ज़्यादा कम है। तो सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि आपको यहाँ पे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मिल रहा है मार्केट ओपन, मैनिपुलेशन बहुत कम है। थर्ड थिंग्स, आपको यहाँ पे लेवरेज मिल जाएगा one is to two hundred, one is to four hundred, यानी एक रुपये के इन्वेस्टमेंट पे आप चार सौ का ट्रेड प्लान कर सकते हो। इस टाइप से आपको लेवरेज यहाँ पे मिलता है। थर्ड थिंग तो ये हो गया। फोर्थ जो आपको मिलता है वो है विदाउट एनी डीके आप ट्रेड को बढ़िया से होल्ड कर सकते हो। सपोज दैट आपने ट्रेड बहुत बढ़िया प्लान किया है, market due to some side some sort of levels और कह सकते हो कुछ एक प्रॉब्लम्स की वजह से मार्केट uh, में मोमेंटम नहीं है, तो मार्केट एक जगह पर फंसा हुआ है, रेंज में फंसा हुआ है, बट आपको मालूम है कि आपका ट्रेड बहुत सही है, तो आप उस ट्रेड को होल्ड कर सकते हो एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन, पचास दिन तक भी होल्ड कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। लंबा जितना आप चाहो उतना होल्ड कर सकते हो। No theta decay, no expiry, nothing, कुछ भी नहीं है। आप आराम से मस्त ट्रेड को होल्ड करके जाओ फ्यूचर ट्रेडिंग में, ठीक है।
ये तीन चार पॉइंट्स अगर आप देखोगे तो Indian Market के कंपैरिजन में तो Crypto मार्केट बेटर है। फिर हम क्यों नहीं Crypto मार्केट को ट्रेड करेंगे? लेवरेज मिल रहा है, टाइम का कोई इशू नहीं है, बेटर एनालिसिस काम करता है, प्राइस एक्शन बहुत अच्छे से काम करता है, मैनिपुलेशंस बहुत कम है। So why not Crypto market. Third market जिसकी हम बात कर रहे हो वो है Forex मार्केट। Forex मार्केट इलीगल है, बट मैं Forex मार्केट में भी पी टू पी के बेसिस पर ट्रेड कर सकते हो। वहाँ पे क्या है, गोल्ड के चार्ट को अगर आप देखोगे कंटिन्यूअस मार्केट में मोमेंटम रहते हैं, तीन चार सेशंस होते हैं, London session, US session, Sydney sessions, बहुत तीन चार सेशंस होते हैं। न्यूज़ बेस, न्यूज़ भी, न्यूज़ भी मार्केट को ड्राइव, ड्राइव करता है बहुत बढ़िया से। दो तीन पॉइंट्स जो गोल्ड के चार्ट में है, सबसे पहला चीज़ स्टेबिलिटी। गोल्ड में बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी है। गोल्ड वर्सेस यूएस डॉलर का जो चार्ट होता है उसमें बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी है। ऐसा नहीं कि मतलब गिरने लगा तो भाई बस अब तो रुकने का नाम नहीं लेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। So there is an a huge stability in gold chart. Third second चीज़, आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये ओपन मिलेगा Monday to Friday, Saturday Sunday ये बंद रहता है, कोई इशू नहीं, अच्छी बात है, छुट्टी होनी चाहिए। थर्ड थिंग जो गोल्ड में मुझे सबसे बेस्ट लगता है, आपको यहाँ पे भी अल-, अ, मतलब बहुत ज़्यादा लेवरेज मिलता है, one is to two thousand तक का लेवरेज मिलता है। अगर आपको मालूम है कि ट्रेड आपके फेवर में जा सकता है then definitely you can take risk. Without taking risk आप प्रॉफिट नहीं बना सकते। बड़े प्रॉफिट्स बनाने के लिए आपको रिस्क लेने पड़ते हैं। रिस्क आप किस चीज़ पे लोगे? अब आप कैपिटल किसी के पास है नहीं, वहाँ पे क्या है, यहाँ पे ना अगर आपके पास नॉलेज है तो उस नॉलेज का इस्तेमाल करके आप पैसा बड़ा बना सकते हो, बट Indian Market में इट्स नॉट पॉसिबल। सो ये कुछ एक पॉइंट्स अगर आप फिगर आउट करोगे तो सबसे बेस्ट मार्केट जो मुझे लगता है वो Forex है। Forex क्यों बेस्ट है? मैनिपुलेशंस तो एकदम ख़त्म है भाई, मैनिपुलेशंस ना के बराबर है, ना के बराबर। इसको मैनिपुलेट करना लगभग इम्पॉसिबल है। गोल्ड को खास करके, गोल्ड Forex मार्केट में गोल्ड को मैनिपुलेट करना बहुत डिफिकल्ट वर्क है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो मैनिपुलेशन की तो बात ही छोड़ दो, है ना। यहाँ पे अगर आपके पास रियल प्राइस एक्शन की नॉलेज है, अगर आप परफेक्टली सेटअप पे काम कर पा रहे हो, then definitely will make money from this chart, from this market. So सबसे बेस्ट जो मुझे लगता है वो Forex मार्केट में, वो भी गोल्ड खास करके। उसके बाद अगर आप आओगे तो crypto market, no doubt crypto market में भी आप देखोगे और बिट, गोल्ड में भी देखोगे पहले तो लेवरेज बहुत अच्छा है, मैनिपुलेशन बहुत कम है, मंडे टू फ्राइडे ट्रेड कर सकते हो, प्राइस एक्शन बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है, कम कैपिटल से ट्रेड कर सकते हो, कोई इशू आने वाली बात है ही नहीं। So as compare to Indian market, crypto market भी बेस्ट है, Forex मार्केट भी बेस्ट है। मेरे अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट मुझे Forex मार्केट लगता है, उसके बाद मुझे Crypto मार्केट लगता है और उसके बाद थोड़ा बहुत Indian Market लगता है। Indian Market में मुझे इक्विटी ट्रेडिंग अब ज़्यादा बेटर लगता है as compare to option trading. Option trading अगर आप स्ट्रैटेजी बेस्ड करते हो देन डेफिनेटली आपको करना चाहिए, बट अगर आप नॉर्मली ऐसी बस घुस रहे हो और निकल रहे हो, कर रहे हो, बस ऐसे ही कर रहे हो ना, तो गलत है, आप प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। मैं खुल के कह रहा हूँ, लिख के दे रहा हूँ। If you are fully conscious, fully discipline, fully mindset आपका प्रिपेयर्ड है कि मुझे पैसा बनाना है, मुझे पूरा रूल को फॉलो करना है, पूरे सेटअप को फॉलो करना है, then definitely will make some sort of money from option trading. But मैं कह रहा हूँ कि अगर आप हज़ार लगा करके Indian Market में पाँच सौ बना सकते हो और Forex मार्केट में आप हज़ार लगा के पंद्रह सौ बना सकते हो, तो बेटर क्या है आपके लिए, आप खुद डिसाइड करके देखो। So that's why my first market जो मेरे हिसाब से बेस्ट है वो है Forex का गोल्ड। सेकंड जो मुझे लगता है वो बिटकॉइन या फिर इथीरियम कह सकते हो, crypto market. Third Indian market में इक्विटी और ऑप्शन ट्रेडिंग दोनों ठीक लगता है, बट ऑप्शन ट्रेडिंग थोड़ा मुझे आ, बेकार सा लगने लगा है बिकॉज इतने ज़्यादा मैनिपुलेशंस हो रहे हैं और कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है और इतने ज़्यादा चेंजेस आ गए रूल्स में, इतने ज़्यादा कंटिन्यूसली चेंजेस आ रहे हैं रूल्स में कि एक नॉर्मल इंसान, एक नॉर्मल इंडिविजुअल को ट्रेड करना बहुत मुश्किल हो जा रहा है। ब्रोकरेज बहुत ज़्यादा है, stamp duty, G S T, C G S T, पता नहीं कितने सारी चीज़ें लगा करके बैठा हुआ है गवर्नमेंट। और मैं तो ये कहता हूँ कि अगर एफ एन ओ ट्रेडिंग से कोई पैसा नहीं बनाता, 93% traders are in loss, then why are you opening this market? आप ऑप्शन ट्रेडिंग ओपन ही क्यों कर रहे हो, बंद कर दो ना भाई। मैं कह रहा हूँ गवर्नमेंट हमारी शुभचिंतक है, हमारे देश की सबसे बड़ी शुभचिंतक कौन? गवर्नमेंट। लेट्स सी, उसके पास एक डेटा आता है कि इस चीज़ की वजह से हमारे देश के लोगों को ना नुकसान हो रहा है, तो क्या वो बंद नहीं कर सकता? ऑपरेट तो हमारी गवर्नमेंट ही कर रही है, तो सिंपली ऑप्शन ट्रेडिंग बंद कर देना, क्या प्रॉब्लम है, बंद कर दे। 93% ट्रेडर्स आर इन लॉस, 7 लोग कमा रहे हैं, 93 लोग लॉस कर रहे हैं, then why are you open this market? Open the, मतलब सिंपल सोच के देखो ना, आप 2 मिनट के लिए सोच के देखो, यानी इस चीज़ से कहीं ना कहीं सिस्टम को फ़ायदा है, आपको फ़ायदा हो या ना हो उस चीज़ से सिस्टम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिस्टम को फ़ायदा होना चाहिए और कुछ एक top notch traders, top notch peoples और स्मार्ट मनी बिग प्लेयर्स को फ़ायदा होना चाहिए। बाकी आपके पैसे बने ना बने कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हर एक एक महीने दो महीने पर हम कुछ रूल्स चेंज कर देंगे। आ, अगर आप रिटेलर्स एज ए रिटेलर पैसा बनाने लग जाओगे तो फिर हम कुछ एक नए रेगुलेटरीज लेके आ जाएंगे, कुछ एक नया एडवाइजरी लेके आ जाएंगे, कुछ एक नया रूल्स बना देंगे, है ना। मतलब आपको पैसा नहीं कमाने देंगे और 93% को या फिर कुछ नेक्स्ट ईयर माइट भी 95% आएगा डेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। सो, आ, आप देखोगे तो धीरे धीरे अब ना ये Indian Market को कहीं ना कहीं एक बैड इमेज बनना स्टार्ट हो चुका है। जो आज से एक डेकेड पहले, पाँच साल पहले का जो एक इमेज था हमारे मार्केट का, वो टोटली डिसरप्ट हो चुका है। वो अब इमेज रहा नहीं, इतने ज़्यादा मैनिपुलेशंस हैं और सिस्टम में ये सब चीज़ें हैं, प्रॉब्लम लूप होल्स हैं, तभी तो ये सब चीज़ें हो रही हैं, है ना। सो डेफिनेटली आप डिसाइड कर सकते हो कि आपके लिए कौन सा बेस्ट मार्केट हो सकता है, क्या Forex मार्केट बेस्ट है, क्या Crypto बेस्ट है, या फिर क्या Indian market best है। तीनों को ट्रेड करने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शंस है। आप चाहो तो Indian Market में धन से ट्रेड कर सकते हो, Crypto और Forex मार्केट को ट्रेड करना चाहते हो definitely you can go with Exness. Description box में लिंक है, वहाँ पे Partner Code दिया हुआ है। अगर उसके थ्रू आप अकाउंट ओपन करोगे तो आपको मेरा VIP ग्रुप आपको मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, जहाँ पे मैं जो भी ट्रेड्स पंच करता हूँ वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे मिल जाएगा। सो डेफिनेटली आप हमारे लिंक के थ्रू ओपन करें और वहाँ पे मेरा जो Partner Code दिया हुआ है उसको पेस्ट कर दें एज अ पार्टनर। तो आपको जैसे ही आप वहाँ पे एक दो ट्रेड्स प्लान करोगे उसके बाद फिर मैं आपको VIP ग्रुप में ऐड कर दूंगा, ठीक है। सो लेट्स सी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care. और आप डिसाइड करना भाई कि आपके लिए क्या बेस्ट है। मैं आपको अपना एक ओवरव्यू दे दिया हूँ, अपना एक माइंडसेट शेयर कर दिया हूँ, what is better, what is good for you. बाकी आपकी मर्जी है, वी डोंट फोर्स। मेरे पास कोई हक नहीं है आपको ये कहने का कि आप Forex ट्रेड करो, आप Crypto ट्रेड करो, आपको जो अच्छा लगे वो ट्रेड करो। बट हाँ, पर्सपेक्टिव मैंने शेयर कर दिया, this is forex, this is Indian, this is crypto, whatever you think कि ये सही है आप वो करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye, take care, have a nice day.